नमस्कार दोस्तों, मैं हूँ एसपी शर्मा, आप देख रहे हैं green garden channel. Green garden channel में आप सभी का स्वागत है। आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करूँगा
आपके रोज़ फ्लावर प्लांट में अगर माइट्स लगते हैं तो आप उसका ट्रीटमेंट कैसे करेंगे। यानी कि देखिए, ये जो एक छोटा सा प्लांट है, मिनीचर बटन रोज़ है, मैंने कटिंग से ग्रो किया था। इसका जो ब्रांच है, ये ब्रांच टूट गए थे और मैंने इसको लगा दिया था नॉर्मल सॉइल में, और ये देखिए इसमें फ्लावर भी खिलने वाले हैं। तो सबसे पहले मैं कुछ बात आप लोगों को शेयर करूंगा, आपको माइट्स सबसे पहले कैसे पता चलेगा। आपके फ्लावर प्लांट में अगर माइट्स लगते हैं तो ये देखिए लीफ की कलर ऐसा होना स्टार्ट हो जाते हैं। ऐसे जब भी होंगे उस टाइम आपको लीफ को पलटा लेना है, ऐसे पलटा के देखना है। ये देखिए बहुत अच्छा से देखिए, इस जगह पर माइट्स लगा है। ऐसे करके हमको समझ में आ जाते हैं कि माइट्स लगा है हमारी फ्लावर प्लांट में, ये कोई भी डेफिशिएंसी नहीं है, माइट्स लगा है। इनकेस इसके बाद भी अगर समझ में नहीं आते तो लीफ की नीचे की साइड की यानी कि बैक साइड की एक फ़ोटो लीजिए और उसको जूम करें, जूम करके देखिए। फ़ोटो लेने के बाद जूम करके देखिए तो आपको समझ में आएगा नीचे spider mites, रेड माइट्स लगा हुआ है। ये माइट से निजात दिलाने के लिए आपको क्या करना है, आप ट्रीटमेंट कैसे करेंगे ताकि आपकी फ्लावर प्लांट सेफ हो जाए, और नहीं तो आपकी पूरे गार्डन में फैल जाएगा। मैंने आज ही देखा है इसमें माइट्स लगा हुआ है और नीचे की जो लीफ है ये लीफ काफ़ी ज़्यादा इन्फेक्टेड हो चुके हैं। देखिए इसका कलर बहुत ज़्यादा ख़राब हो चुके हैं और इसमें बहुत ज़्यादा लगा हुआ है। ये देखिए आप लोग देख पा रहे हैं। काटिंग्स के ऊपर भी एक वीडियो आने वाला है, मैंने और भी काटिंग्स ग्रो की है जिसका वीडियो मैं बना रहा हूँ स्टेप बाय स्टेप, और एक वीडियो में कन्वर्ट करके आप लोगों को शेयर कर दूंगा ताकि आप लोग भी काटिंग्स बहुत ही आसानी से ग्रो कर सकते हैं। मैं हर वीडियो में आप लोगों को बताते रहता हूँ Oberon यूज करें, इसको अभी Oberon देना है, लेकिन मेरा कहना यह है आपके फ्लावर प्लांट अगर छोटे हैं तो वो कंडीशन में आप कुछ लीफ जैसे कि इन्फेक्टेड लीफ है, देखिए ये भी इन्फेक्टेड है, ऐसा जितने लीफ इन्फेक्टेड होंगे उसको आप कट करें और कट करके एक पॉलीथीन में भर लीजिए। पॉलीथीन में भरने के बाद काफ़ी दूर उसको फेंक दीजिए और नहीं तो वो लीफ को जला दीजिए और पूरे माइट्स ख़त्म हो जाएंगे। और इसके बाद भी आपको मेडिसिन्स स्प्रे करना है, आपको ट्रीटमेंट ज़रूर देना है। तो हम क्या करेंगे, एक लीटर वाटर लेंगे। ये देखिए मेरे पास एक स्प्रेयर बॉटल है और इसमें हमने एक लीटर, ये देखिए आपको निशान दिखाई दे रहा है, एक लीटर मैंने वाटर लिया है। इसमें से हमको लेना है Oberon, बायर कंपनी के आते हैं। देखिए Oberon बहुत ही अच्छे हैं। Oberon माइट्स के ऊपर बहुत अच्छा रिजल्ट है, हंड्रेड परसेंट रिजल्ट है। इसमें से हमने एक सिरिंज की हेल्प से निकाल लिए है वन एम एल। ये देखिए वन एम एल हमने पहले ही निकाल लिए हैं, वैसे वाइट कलर का और बहुत ही ज़्यादा थिकनेस है। इसको अभी हम एक लीटर वाटर में मिला देंगे। ये देखिए ऐसे कलर के आते हैं, ये हमने मिला दिए हैं। ध्यान रखिएगा, आप कभी भी अगर सिरिंज यूज़ करेंगे तो ये नीडल अपना बॉडी में नहीं लगना चाहिए, क्योंकि ये पॉइजन है और ये पॉइजन हमारी बॉडी में नहीं लगना चाहिए। इस बात को ध्यान रखिएगा। ये हमने बंद करके एक साइड में रख लिए है। इसके बाद हमको इसको बंद कर लेना है और हम बंद करने के बाद हवा भर लेंगे और अच्छा से सेक कर लेंगे। इसमें मैंने हवा भर लिए है और अच्छा से सेक कर लिए है। अब इसके ऊपर आराम से स्प्रे कर देना है। देखिए बहुत ही अच्छा से आपको स्प्रे करना है। सॉइल में भी जाएंगे, लिप के ऊपर भी जाएंगे और लिप के नीचे से भी आपको स्प्रे करना है, ऐसे करके नीचे से, क्योंकि पूरे इन्फेक्शन नीचे ही है, माइट्स हमेशा नीचे लगते हैं। और ठीक सात दिन अंतर से एक बार स्प्रे करेंगे, चार बार टोटल स्प्रे करना है, यानी कि एक हफ्ते में एक बार, ऐसे करके चार हफ्ता आप स्प्रे करें, आपकी फ्लावर प्लांट से माइट्स पूरा चला जाएगा, बिल्कुल भी नहीं रहेंगे। जिस टाइम आपके एक प्लांट में माइट्स दिखाई देगा उस टाइम आप पूरे गार्डन में सेफ्टी के लिए, आपके प्लांट की सेफ्टी के लिए पूरे गार्डन में आप स्प्रे करेंगे। आज मैं शाम को पूरे प्लांट को Oberon स्प्रे कर देंगे, one M L per litre water dissolve करेंगे और पूरे गार्डन में स्प्रे कर देंगे। ऐसे करके आप आपकी फ्लावर प्लांट को बचाइए। और जो लीफ मैंने काटने को कहा है वो लीफ मैं काट दूंगा, जितने भी इन्फेक्टेड लीफ है वो मैं कट कर दूंगा और काट के बहुत दूर मैं उसको अलग कर दूंगा, ताकि हमारे गार्डन में ये इन्फेक्शन फैल नहीं सके। तो दोस्तों आज यही तक ही है, एक छोटा सा वीडियो, छोटा सा क्लिप। उम्मीद करता हूँ आप लोगों को पसंद आया होगा। ऐसे करके आप लोग स्प्रे करें, आपके फ्लावर प्लांट प्रोटेक्ट रहेंगे। उम्मीद करते हैं दोस्तों आप लोगों को मेरा वीडियो पसंद आया है और अगर पसंद आते हैं तो लाइक कर देना, शेयर कर देना, सब्सक्राइब जरूर कर देना, साथ में बेल आइकन को प्रेस कर देना ताकि जब भी मैं कोई नया वीडियो लेकर आऊँ आप तक तुरंत पहुँच सके। दोस्तों आज यही तक है, इसके बाद फिर मिलेंगे नए टॉपिक के साथ, नया जानकारी लेकर आएंगे। Thanks for watching.